दोस्तो नमस्कार एन वर्ड में आपका स्वागत है। दोस्तो आप आज इंटरनेट के बेन्या दुनिया का कोई अस्तित समझ नहीं सकते हैं। दुनिया में आज 5G, 6G की दिसा में कई तरह के इनोवेशन्स और टेक्नलोजिकल एक्विप्मेंट्स बनाए जाते हैं। कै फिर भी आपको पता है कि दुनिया में सबसे फास्टेस्ट इंटरनेट की स्पीड कौन सा देश देता है। सैद आपको इस सामने अमेरिका, येरोपियन देश, चाइना, जापार और भाराज जिसे देशों नाम आ सकता है। जी नहीं दोस्तो, आज के इस एपिसोड में हम दुनिया के फास्टेस्ट इंटरनेट वाले देशों के बारे में बात करें। और दुनिया भर में इंटरनेट को लेकर किस तरह की क्रांती पुरी दुनिया भर में चल रही है। इसकी भी हम चर्चा और समीच्छा करने वाले हैं दोस्तो आप देख रहे हैं एनवर्ड नीव्स क्रिप्या हमारे चैनल को सब्सक्राइब जोई और सेयर जरू करें हाली में मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो चीन ने दुन्या का सबसे तेज इंटरनेट सुविधा लॉंच कर दी चर्चा थी कि दोएर पच्चिस के पहले दुनिया में सबसे तेज इंटरनेट तयार होना बिलकुल मुम्किन नहीं माना है लेकिन चीन ने समय से पहले इसे लॉंच करके दुनिया को अस्टर चकित कर दिया है और आज दुनिया में चाइना दुनिया का सबसे पहला ऐसा देश बना है जो कि अपने नागरियों को सबसे फास्टेस इंटरनेट सुविधा मुहिया करवाता है ऐसे में कई तरह के सवाल उठते हैं जिसमें अमेरिका और रूस दुनिया के दो सबसे ताकतवर देश हैं लगिन इन सब को पीछे छोड़ो तो चाइना दुनिया में इंटरनेट के छेतों में कैसे सबसे आगी निखिए अगर हम इंटरनेट डेटा की स्पीड की बात लेते चाइना एक सब पचास SD फिल्मों को सेकंडों में ट्रांसपर्ट कर सकता है यहनी चीन में 1.2 टेराबाइट प्रत सेकंड की स्पीड मिल रही है इस अप्लम्त के बाद यहां मिल्टों में होने वाली डाउनलोडिंग को सेकंड भर में किया जा सकता है चीन ने इस दुन्या में सबसे तेज इंटरनेट को सिंगुवा विश्विद्याले चाइना मोबाइल हुआवे टेकनलोजी और सेरनेट कार्पोरेशन ने मिलकर के इस इंटरनेट की सुविधा को महिया करवाया है वहीं इंटरनेट के छेत में चीन ने पिछले दस सालों में काफी रिसर्च और टेकनलोजिकल इन्योविशन किया है वहीं चीन ने भविस्की तक्नीक और मजबुद बनाने के लिए कई सारे प्रोजेक्ट को भी लांच किया गया है चीन के लिए फ्यूचर इंटरनेट टेकनलोजी इंफरस्ट्रक्चर एक एहम हिस्सा माना जाता है वहीं चीन एजुकेशन एंडिसर्च नेटवर्प का एक नया रूप बना रहा है जिससे दुनिया भर में वहीं इंटरनेट टेकनलोजी में पाथ बेकिंग रिसर्च करने भी तरफ बढ़ रहा है वहीं चीन स्पेस रिसर्च में भी दुनिया में किसी से पीछे नहीं वहीं अपना स्पेस स्टेशन बनाने की भी तयारी में जुटा हो है वहीं हालिया रिपोर्ट के माने तो चीन है कैसे प्रोजिट पर काम कर रहा है जहां मल्टीपल आप्टिकल पाथ को एक साथ जोड़ा जा सकता है जिसके कारण डाटा ट्रांस्मिशन के स्पीड और भी अधिक बढ़ सकते हैं चीन की निर्भरता आज पूरी दुनिया के सामने है यानि पूरी दुनिया ही चीन के प्रोड़क्ट इलक्ट्रिक आइटम्स पर निर्भर दिखाई देती है और यहीं वज़य है कि चीन रिसर्च और इन्नोवीशन में आज दुनिया में सबसे आगे और तेजगत से बढ़ है तो दोस्तों ये थी बात दुनिया के सबसे तेज इंटरनेट के पारे में यह इन्फॉर्मिशन आपको कैसी लगी कमेंट कर बताएं नमस्कार